हेलो प्यारे विद्यार्थियों, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains hindi पर। Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12 तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क कराया जा रहा है। हम इस Video के माध्यम से क्या देखने वाले हैं? हम इस Video के माध्यम से देखेंगे NCERT Solutions, चूंकि हम ये वाला चैप्टर पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। आपने जिनने भी इस चैप्टर के लेक्चर ना देखे हों वो सभी जल्दी से Magnet Brains hindi पर जाएं और सारे Video हमारे देखें। उसके बाद फिर हम NCERT solution भी देखने वाले हैं, तो आप इस Video को भी जरूर देखें। चलिए, अब NCERT solution में आपने जो आपके चैप्टर के पीछे जो क्वेश्चन दिए हैं उनका एक जनरल आंसर हम देने की कोशिश करेंगे। जैसे आप ये क्वेश्चन का जो आंसर है ये आप अपने क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से लिखिएगा। अगर क्वेश्चन 5 नंबर में आ रहा है तो आप पूरा लिख दीजिए, और अगर बहुत कम नंबर में, 2 नंबर में आ रहा है या और कम नंबर में आ रहा है तो आप फिर उसको थोड़ा सा छोटा या बड़ा, मतलब क्वेश्चन की जो डिमांड है, क्वेश्चन का जो वेटेज है, मतलब वो कितने नंबर में आने वाला है, उसके हिसाब से इस क्वेश्चन को आप फ्रेम करिए या उसका आंसर आप लिखिए। चलिए देखते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन एनसीईआरटी में दिया गया है वो क्या दिया गया है कि उपनिवेश, उपनिवेशों में राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ है उस उदय की प्रक्रिया उपनिवेशवाद के विरोध से जुड़ी हुई है। क्यों? आपने पढ़ा था स्टार्टिंग में जो पहला लेक्चर हमने देखा था उसमें हमने इसके बारे में बात की थी। तो हमने देखा था किसी भी देश में राष्ट्रवाद की जो प्रक्रिया है वो उपनिवेशवाद के विरोध में या है ना, उपनिवेशवाद के विरोधी जनसंघर्ष में या आंदोलनों से गहरे तौर पर जुड़ी हुई थी। अब ये कैसे जुड़ी हुई थी कि अब जब उपनिवेशवाद के विरोध में जब लोग आए तो क्या हुआ, उनके खिलाफ जो संघर्ष हुए तो लोग क्या होने लगे, इकट्ठे होने लगे, वो अपनी एकता को पहचानने लगे। तो पहला पॉइंट क्या लिख देंगे हम इसमें, औपनिवेशिक शासकों के खिलाफ संघर्ष के दौरान लोग आपसी एकता को पहचानने लगे, ये हम डिस्कस कर रहे थे। दूसरा क्या हो जाएगा इसमें कि औपनिवेशिक शासन के दौरान जो उत्पीड़न और दमन का कार्यक्रम चल रहा था, इसमें जो साझा भाव था कि हर व्यक्ति का उत्पीड़न हो रहा था, उनको दबाया जा रहा था, उस साझा भाव से क्या हुआ कि अलग-अलग समूह के लोग एक दूसरे के क्या हो गए, एक दूसरे से बांध दिया या एक दूसरे के पास हो गए। ठीक, तीसरा पॉइंट इसमें क्या लिखेंगे कि राष्ट्रवाद की, राष्ट्रवाद का जो उदय है वो उपनिवेशवाद के विरोध में आंदोलन का परिणाम था, क्योंकि विरोधियों के कारण देश में एकता की परंपरा का पर एकता की प्रक्रियाओं के लिए एकजुटता दिखी और यहीं से राष्ट्रवाद की भावना पनपना स्टार्ट हुई। तो आप इसमें लिखें क्या कि जो उपनिवेशवाद है उसमें दो कारण आ जाएंगे कि उनके संघर्ष के खिलाफ हुई, संघर्ष के दौरान लोग क्या हुए, एकता को पहचानने लगे। उत्पीड़न और दमन का जो साझा भाव चला उसमें लोग क्या हुए, एक दूसरे से बंध गए, एक दूसरे के निकट आ गए, और इसी कारण से क्या हुआ, उपनिवेश के विरोध में जो आंदोलन हुए थे उसी का परिणाम था राष्ट्रवाद, और उसी के कारण से क्या हो पाया, ये राष्ट्रवाद में उन्हीं के कारण से राष्ट्र, राष्ट्रवाद के लिए लोगों में एकजुटता दिख पाई। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर पहला था। तो ये इस फॉर्मेट में ऐसे आप इसको थोड़ा सा छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, आपको लगता है कुछ और उसमें बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, नहीं तो ये सफिशिएंट मतलब एक ठीक ठाक उत्तर आपको देखने को मिल रहा है। अब अगला प्रश्न देखें हम कि अगला प्रश्न क्या है, तो इसी का जो प्रश्न है जिसमें कहा गया है पहले विश्व युद्ध ने भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के विकास के लिए किस प्रकार का योगदान दिया। तो हमने विश्व युद्ध के योगदान के बारे में बात की थी आ, एक Video के अंदर, शायद Video नंबर दो था हमारा, उसमें हमने देखा हुआ था कि प्रथम विश्व युद्ध का कैसे भारत में योगदान रहा। तो विश्व युद्ध ने क्या किया था कि एक नई आर्थिक और राजनीतिक स्थिति पैदा कर दी थी। अब ये आर्थिक और राजनीतिक स्थिति से क्या हुआ था कि भारत को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ा था। जैसे वो परेशानियां क्या थी, जब लड़ाई हुई तो रक्षा व्यय में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ। इस रक्षा व्यय के इजाफे को पूरा करने के लिए उन्होंने क्या किया, टैक्स बढ़ा दिए, करों में वृद्धि कर दी और क्या कर दिया, सीमा शुल्क बढ़ा दिया, एक नया टैक्स लगा दिया जिसको आप आयकर के नाम से जानते थे। इसी इसी दौरान जब ये विश्व युद्ध चल रहा था, इसी दौरान क्या हुआ कि जो हमारी कीमत आयात और निर्यात अच्छे से चल नहीं रहा था, सप्लाई नहीं हो पा रही थी, तो क्या हुआ, कीमतें क्या हो गई, लगभग दो गुना बढ़ जाती हैं और कीमतें बढ़ जाती हैं। युद्ध के दौरान सिपाहियों की भी जरूरत थी कि सिपाहियों को कैसे आपूर्ति की जाए, क्योंकि ब्रिटेन तो छोटा सा देश है ना, उतने लोग कहां से होंगे, तो हमारे यहाँ के गांव के लोगों को जबरदस्ती ब्रिटिश आर्मी में भर रहे थे, जिसको कहा था जबरन जबरन भर्ती। तो ये जबरन भर्ती, तो ये जबरन भर्ती से भी लोगों में रोष था। तो ये कुछ कारण हो गए इनके। फिर इसके बाद देखा हुआ था कि जब 18 से 21 का दौर चल रहा था, उसी दौरान कुछ कुछ जगहों पर फसल भी खराब हो गई थी। कैसी, कहीं पानी ज्यादा गिर गया या सूखा हो गया, तो इससे क्या हो गया था, खाद्यान्न की खाद्य खाद्य पदार्थों का अभाव हो गया था, खाद्यान्नों का अभाव हो गया था, और तभी फ्लू नाम की महामारी भी फैल गई थी। ये भी देखा था कि बहुत सारे लोग उसमें, बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी इसमें, लगभग 120-130 लाख लोगों की जान हमने देखी हुई थी कि इतने लोग यहाँ पर चले जाते हैं, एक डेढ़ करोड़ लोग मर जाते हैं, है ना। तो अब और गांधी जी का भी भारत में आगमन हो गया, गांधी जी अफ्रीका से भारत आ गए और यहाँ पर उन्होंने सत्याग्रह का विचार दिया था। तो उनने क्या किया था यहाँ पर कि इन संघर्षों को एक नया रंग और एक नया ढंग और एक नया तरीका पेश किया था। तो हम ये देख पाए हैं कि इन निम्नलिखित पॉइंटों के कारण क्या हो पाया कि प्रथम विश्व युद्ध ने भारत के राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ये बात समझ में आई ना, कैस, कैसा आंसर लिखना है, एक बार आप फिर से देख लो। प्रथम विश्व युद्ध में क्या हुआ, आर्थिक और राजनीतिक स्थिति में कुछ बदलाव हो गए, ऐसी राजनीतिक स्थिति पैदा हो गई और भारत को समस्या हुई। कैसे, रक्षा व्यय में, ब्रिटेन के रक्षा व्यय में इजाफा हुआ तो उसके फलस्वरूप हमें क्या लगा, कर देना पड़ा, सीमा शुल्क देना पड़ा और आयकर भी यहां पर शुरू हो गया। उसी बीच में कीमतें क्या हो गई, दुगनी हो गई और गांव में सिपाहियों से भी जबरन भर्ती करवाए जा रहे। तो इन सभी का प्रभाव क्या हुआ, लोगों में एक अंदर से अंग्रेजों या औपनिवेश औपनिवेशिक शासन के विरोध में भावना उठी और गांधी जी का भारत में आगमन हो गया। इसी दौरान फसलें खराब हो गई तो खाद्यान्न की समस्या हो गई, महामारी फैल जाती है। ये महामारी वाली बात देखी थी, महामारी फैल जाती है। और गांधी जी ने भारत में क्या किया कि इन संघर्षों को एक नया ढंग दिया और एक नया तरीका पेश किया। तो इन निम्नलिखित कारणों के कारण या जो उपरोक्त कारण दिए गए हैं, इन उपरोक्त कारणों के कारण प्रथम विश्व युद्ध ने भारत में राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ये बात क्लियर, देखो ये क्वेश्चन नंबर आपका दो हो गया। इसमें भी अगर आप ये सारे जो पॉइंट लिखे हैं ना, इनमें एक दो भूल भी जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, इसलिए अपन ने ज्यादा पॉइंट लिख लिए हैं यहाँ पर, है ना।
अब अगला एक पॉइंट आता है जिसको आप कह रहे हैं भारत में रॉलेट एक्ट का विरोध क्यों हुआ था। आप बताइए रॉलेट एक्ट का विरोध क्यों हुआ था? हमने रॉलेट एक्ट वाले Video में देखा था ना कि रॉलेट एक्ट एक ऐसा एक्ट आ गया था जिसे सरकार ने जल्दबाजी में पास कर दिया और वो कुछ अंग्रेजों को, मतलब जो भारत में अंग्रेज थे उनको कुछ ऐसे अधिकार दे रहा था जिससे भारतीय राजनीतिक व्यक्तियों के लिए बहुत नुकसान होने वाला था। तो आप इसमें देखें कि जो रॉलेट एक्ट है वो कब भारत आया, 1919 में भारत आया और इसके विरोध के ये मुख्य कारण थे। सबसे पहला कारण क्या था कि जब ये रॉलेट एक्ट बनाया जा रहा था तो भारतीयों ने विरोध किया था, लेकिन विरोध के बाद भी जो वहां की इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसने इसे जल्दबाजी में पारित कर दिया। जब ये पारित कर दिया गया तो इस कानून के द्वारा हुआ क्या कि भारत में जो अंग्रेज कर्मचारी हैं या अंग्रेज अधिकारी हैं उनको क्या हो गया, राजनीतिक गतिविधियों है ना और स्वतंत्रता आंदोलनों को कुचलने के कैसे अधिकार मिल गए, असीमित। असीमित मतलब जिनकी कोई सीमा नहीं है वैसे असीमित अधिकार मिल जाते हैं। इसी में एक चीज और देखिए क्या कि इस कानून के द्वारा राजनीतिक कैदियों को कब तक, दो साल तक बिना मुकदमा चलाए जेल में आप डाल सकते थे, जिससे क्या हो रहा था, राजनीतिक जो व्यक्ति थे उनका दमन, मतलब कोई राजनीति में आएगा तो पकड़कर उसको जेल में डाल दो, दो साल तक कोई समस्या नहीं है, कोई मुकदमा नहीं चलाना, ये मिल गया था यहाँ पर। गांधी जी भारत में आ ही चुके थे, चूंकि हमने देखा 1915 में, तो गांधी जी ने भी क्या कहा कि हम ऐसे अन्यायपूर्ण, जो ये कैसा कानून है, न्यायपूर्ण है कि अन्यायपूर्ण, तो ऐसे अन्यायपूर्ण कानून के खिलाफ में उनने हड़ताल करने की घोषणा कर दी थी। तो यही सब कारण थे जिन कारण से इनका भारत में विरोध किया गया था। क्या क्या कारण हो गए, हमने ये चार कारण देखे हुए थे। एक तो इसे जल्दबाजी में पारित कर दिया गया, दूसरा राजनीतिक गतिविधियों और स्वतंत्रता आंदोलन को चलने के लिए असीमित अधिकार दे दिए, तीसरा पॉइंट क्या देखा कि राजनीतिक कैदियों को दो साल तक जेल में आप रख सकते हैं बिना मुकदमा चलाए। चौथा पॉइंट क्या हुआ, गांधी जी ने भी इसका विरोध किया था और इसके लिए छह अप्रैल को हड़ताल कर दी थी। तो ये जब हड़ताल हुई तो ये सभी कारण क्या हो गए, भारत में रॉलेट एक्ट के विरोध का कारण हो गए, इसे काला कानून भी भारत में कहा गया। तो ये बात क्लियर कि ये हम इसके अंदर क्या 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 लिखना है, ये पॉइंट हमें इसके अंदर लिखना है। ठीक, अगला एक उत्तर है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला क्यों किया था। आप लोग बताइए क्यों किया था। हमने Video में देखा था ना कि एक चोरी चोरा नामक जगह थी जहां पर कुछ घटना घट जाती है। अब ये चोरी चोरा जगह कहाँ है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में आपको देखने को आएगी। वहां क्या हो रहा था, शांतिपूर्वक एक जुलूस जा रहा था जिसका पुलिस के साथ हिंसक टकराव हो जाएगा, और पुलिस के साथ हिंसक टकराव हो जाने के कारण क्या हुआ, क्या भीड़ गुस्सा हो गई और गुस्साई भीड़ ने क्या कर दिया, थाने में आग लगा दी। थाने में आग लगाई तो इससे क्या हुआ कि कई सारे पुलिस वालों की मौत हो गई। और गांधी जी ने जब इस घटना के बारे में सुना तो उन्हें लगा कि आंदोलन अहिंसक होते जा रहा है, और गांधी जी ने फरवरी 1922 से इस आंदोलन को बंद करने का या स्थगित करने की घोषणा कर दी। फरवरी में भी अगर तारीख पूछ रहे हैं तो कौन सी तारीख, 22 फरवरी। और घटना के बारे में अगर आप ज्यादा एक्यूरेट लिखना चाहें तो ये घटना चौरी चौरा कांड कब हुआ था, ये भी फरवरी में हुआ था, तो इसकी तारीख क्या लिख लेंगे आप, 5 फरवरी।
मैं डेट ज्यादा इसलिए नहीं लिख रहा हूं कि आपको कंफ्यूजन पैदा ना हो, तो आप इतना भी लिख सकते हैं चौरी चौरा कांड, और अगर आपको याद रहे तो आप ये भी लिख सकते हैं कि 5 फरवरी 1922 को ये घटना हुई थी, जिसके कारण क्या हुआ, जुलूस का और पुलिस का हिंसक टकराव हो गया, फिर भीड़ गुस्सा हो गई और उस गुस्साई भीड़ ने पुलिस थाने में आग लगा दी, जिसमें कुछ पुलिस वालों की मौत हो गई। गांधी जी को ये जान सूचना मिली तो गांधी जी को लगा कि आंदोलन हिंसक हो गया और गांधी जी ने ये आंदोलन बंद करने का फैसला लिया। और कब बंद किया गया या कब स्थगित किया गया? 12 फरवरी 1922 को उन्होंने इस आंदोलन को स्थगित करने का फैसला लिया था। तो ये आपके जो पहला पार्ट है क्वेश्चन का, जिनके बारे में लिखा गया संक्षेप में लिखें, तो उसके पहले क्वेश्चन के चार पार्ट आपके देख पा रहे हैं, का खा गा घा करके दिए गए थे, इन चारों के उत्तर हमने देखे। तो आप इनको याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, उनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ताकि आप एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएं। चलिए अब देखें यहां पर कि अब जो दूसरा क्वेश्चन है इसी का संक्षेप में लिखे वाले का, उसमें क्या है, उसमें बोला गया सत्याग्रह के विचार का क्या मतलब है। तो आप बताइए क्या मतलब है, हम तो पढ़ चुके हैं, ये हमने सारे वीडियोज में देखा है। क्या मतलब है सत्याग्रह के विचार का? गांधी जी ने सत्याग्रह का विचार दिया था ना, हमने देखा था ना क्या था सत्याग्रह का मतलब, क्या था? सत्य, सॉरी सत्य प्लस आग्रह, ये हमने देखा हुआ था ना सत्याग्रह कैसे बना था, सत्य प्लस आग्रह दो शब्दों से बना था। तो इसमें क्या था कि सत्याग्रह के विचार में मूल आधार सत्य की शक्ति का आग्रह, सत्य प्लस आग्रह था, सत्य की शक्ति का आग्रह और सत्य की खोज। गांधी जी ने इसके, और गांधी जी क्या थे, इसके प्रबल समर्थक थे, और उनने इसकी व्याख्या भी की थी कि ये कैसे सत्याग्रह काम करेगा। उनने क्या बोला था कि अगर आपका उद्देश्य कैसा है, सच्चा है, आपके संघर्ष अन्याय के खिलाफ है, अगर आप किसी गलत व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं, आप मुकाबला कर रहे हैं, तो आपको शारीरिक बल की जरूरत नहीं है, आप शरीर से हष्ट-पुष्ट हो जरूरत नहीं है, आप इससे भी काम चला सकते हैं। दूसरे पॉइंट में इनने क्या कहा गांधी जी ने, उनने कहा कि प्रतिशोध की भावना या आक्रामकता का सहारा लिए बिना, मतलब कैसे करना है आपको, अहिंसा के सहारे से, अहिंसा के सहारे से ही इस आंदोलन को आप संघर्ष या अपने संघर्ष को आप सफल बना सकते हैं। इसमें यह कहा गया कि इस, इसमें करेंगे क्या, तो गांधी जी ने बताया कि आपको करना क्या है कि जो दमनकारी शत्रु है, जो आपको दबा रहा है, उसकी चेतना को झंझोड़ना है, उसकी अंतर आत्मा को, चेतना की जगह आप अंतर आत्मा भी लिख सकते हैं, उसकी अंतर आत्मा को झंझोड़ना है। अब अंतरात्मा को झंझोड़ेंगे तो उत्पीड़न शत्रु को नहीं बल्कि लोगों की हिंसा के जरिए सत्य को स्वीकार कराना है। क्या करना है? सत्य को स्वीकार कराना है और इसके लिए विवश कर देना है। लेकिन ये माध्यम कैसे हो, उसकी आत्मा का झंझोड़ कर हो, मारपीट कर नहीं करना चाहिए। तो आप देखेंगे कि उसे वह सहज भाव से ही स्वीकार कर लेगा।
और उसे सहज भाव से स्वीकार करने के लिए आप प्रेरित करेंगे। इस संघर्ष में अंततः सत्य की जीत होती है। हमने ये भी देखा था कि भारत में एक हम वाक्य कहते हैं जिसको कहते हैं सत्यमेव जयते, तो इसके द्वारा क्या होगी, लास्ट में सत्य की ही जीत होती थी। और गांधी जी का इसमें अटूट विश्वास था, है ना, अटूट विश्वास देखने में आता था गांधी जी का। और अहिंसा ही जो धर्म था, उनका कहना था कि अहिंसा, अहिंसा का जो धर्म है वो सभी भारतीयों को एक सूत्र में पिरो सकता है कि लड़ाई झगड़ा ना करें, इससे सभी भारतीय एक सूत्र में बांधे जा सकते हैं। ये गांधी जी का इसके बारे में मानना था, है ना, सत्याग्रह के विचार के बारे में मानना था। क्लियर? इसमें क्या लिखेंगे, गांधी जी ने क्या किया, सत्य प्लस आग्रह से बना। सत्य प्लस आग्रह मतलब आपको क्या करना है, इसमें सत्य की शक्ति का आग्रह और सत्य की खोज पर जोर दिया जाएगा। उद्देश्य कैसा होना चाहिए, सच्चा। संघर्ष कैसा होना चाहिए, अन्याय के खिलाफ। और इसके लिए आपको शारीरिक बल की जरूरत नहीं है, जबकि क्या करना है आपको सिर्फ इससे ही काम चल जाएगा। आपका आत्मबल अच्छा होना चाहिए, शारीरिक बल की कोई जरूरत नहीं है। आपके अंदर प्रतिशोध की भावना ना हो, आक्रामकता का सहारा ना हो। आप केवल क्या करें, ये जो सत्या जो सत्याग्रह करने वाले लोग हैं, सत्याग्रही, अहिंसा के माध्यम से इसको कर सकते हैं। और इसके लिए आपको क्या करना है, शत्रु जो आपका, जो आपको परेशान कर रहा है या नुकसान पहुंचा रहा है, उसकी आत्मा को झंझोड़ देना है। और आप देखेंगे कि उसे आपको मजबूर नहीं करना है, मारना पीटना नहीं है, ऐसे ही सहज भाव से उसको प्रेरित करना है कि वो ये स्वीकार कर ले, सत्य को स्वीकार कर ले। और लास्ट में सत्य की विजय होगी। और गांधी जी का इसमें बहुत ज्यादा विश्वास था, अटूट विश्वास था। और उनका मानना था कि अहिंसा जो है वो सभी भारतीयों को एकता के सूत्र में पिरोने का काम कर सकती है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अब अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है कि अब आपको एक खबर लिखनी है, जैसे आप रिपोर्टर के तौर पर काम कर रहे हैं और आपको एक खबर लिखनी है अपने संपादक के लिए कि आपकी खबर उनके अखबार में छापी जाए। तो कोशिश ये की जाती है कि जब आप रिपोर्टर हैं और आपकी कोई खबर है तो आप चाहते हैं कि आपकी खबर मुख्य पृष्ठ पर छपे, है ना। तो इस आदमी व्यक्ति अपनी खबर देता है तो वो लिखता है कि इसे बड़ी खबर है, इसे मुख्य पृष्ठ पर छापा जाए। तो पेपर वाले डिसाइड करते हैं कैसे छापना है, तो हम उस हिसाब से देखेंगे क्या है। तो इसमें पहला जो बात की गई है कि आपको जलियांवाला बाग हत्याकांड की खबर जो है, जो आपको जानकारी मिली है, वो आपको अपने संपादक को भेजना है और ये बताना है कि यहाँ क्या-क्या हुआ था और इस खबर को आप अपने अखबार में छापें, इसके लिए लिखना है। तो चलिए देखते हैं तो हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग कैसे होगी। सबसे पहले किसको भेज रहे हैं तो हम संपादक लिख देंगे। यहाँ पर जिस भी आप न्यूज़पेपर को भेजने वाले होंगे, Times of India, Hindustan Times, Dainik Bhaskar, Nav Bharat, Amar Ujala, जिसकी जिस भी न्यूज़पेपर को लिखने वाले हैं उसका नाम यहाँ पर लिख देंगे। अब उसका मुख्यालय जहां भी है, किसी का भोपाल में है, किसी का दिल्ली में है, किसी का चंडीगढ़ में है, तो उनका हेडक्वार्टर जहां भेजने वाले हैं, जहां उनका मुख्यालय है, तो उसका नाम लिख देंगे। और नीचे चूंकि संपादक हमसे बड़ा व्यक्ति है तो महोदय से स्टार्ट करेंगे। तो क्या जाएगा, संपादक, फिर किस पेपर का संपादक है उसका नाम और उनका मुख्यालय कहाँ हम भेजने वाले हैं, फिर महोदय से स्टार्ट करेंगे। फिर हम घटना का वर्णन देना स्टार्ट करेंगे। मतलब जरूरी नहीं कि वो वर्ड टू वर्ड हो, थोड़ा बहुत जब हम घटना का वर्णन देते हैं तो जब हम बोलते हैं तो उसमें थोड़ा बहुत मसाला बढ़ जाता है, मतलब बात थोड़ी सी बड़ी हो जाती है। क्या होगी उसमें लिखेंगे, हम बोलेंगे कि हमने आज आज 13 अप्रैल 1919 की शाम को जलियांवाला बाग में एक भयंकर हत्याकांड हुआ। हत्याकांड क्या हुआ? हत्याकांड ने क्या किया? विश्व की मानवता को शर्मिंदा कर दिया। ऐसे शब्द लिखना पड़ते हैं उसमें कि विश्व की शर्मिंदा, विश्व की मानवता को शर्मिंदा कर दिया। तो अब इसमें दो प्रकार के धड़े हैं, एक तो अंग्रेज और एक भारतीय। अंग्रेज जो है वो अपने आप को सभ्य कहते हैं और भारतीयों को कहा जाता है असभ्य, अशिक्षित। तो उसमें आगे हम क्या लिखेंगे कि एक और जहां अंग्रेजी सरकार अपने आप को सभ्य कहने वाली, या ऐसा लिखें कि एक और अपने आप को सभ्य कहने वाली अंग्रेजी सरकार और दूसरी ओर असभ्य अशिक्षित माने जाने वाले भारतीय थे। यह घटना इस प्रकार घटी, उसमें आप घटना का वर्णन करेंगे तो लिखेंगे यह घटना इस प्रकार घटी कि पंजाब के दो नेता डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल मलिक, इनकी गिरफ्तारी के विरोध में अमृतसर में सार्वजनिक हड़ताल हो गई। सार्वजनिक हड़ताल हो गई और जगह जगह पर जनसभाओं का आयोजन हुआ। अपन ने देखा था ना 10 अप्रैल के दिन एक कुछ घटना घट गई थी, फिर मार्शल लॉ लगा देते हैं। तो अब क्या हुआ कि इसी समय आज 13 अप्रैल, हमने देखा था 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग में लोगों के इकट्ठा होने के दो कारण थे। एक तो इस जो जो भी 10 अप्रैल के दिन घटना घटी थी उसके विरोध प्रकट करने के लिए मार्शल लॉ लगा हुआ था, ये जानकारी नहीं थी लोगों को, और दूसरा क्या था, मेला। तो आज 13 अप्रैल को बैसाखी वाले दिन लोग बैसाखी के मेले में सम्मिलित होने जा रहे थे और इस बाग में कहां जा रहे थे, जलियांवाला बाग में, और इस बाग में एक बड़ी संख्या में लोग एकत्रित हुए थे। अब यहां पर शांतिपूर्ण जनसभाएं भी चल रही थी, लेकिन अचानक जनरल डायर वहां पहुंच जाता है। अब जनरल डायर कौन है, ब्रैकेट में लिख देंगे जनरल डायर डिवीजन का कमांडर। जनरल डायर अपनी सेना की टुकड़ी के साथ वहां पहुंचता है और बाग के मुख्य द्वारों को बंद कर दिया जाता है, बंद कर देता है। और बिना किसी को, चूंकि पुलिस को कहा जाता है कि आप पहले चेतावनी दें, बिना चेतावनी के निहत्थे लोगों पर गोली चलाने का आदेश दे दिया। यह गोलीबारी करीब 10 मिनट चली और 10 मिनट तक चली, चूंकि लोगों को बचाव का कोई मार्ग नहीं था तो लोग इस कारण से उस बाग में क्या हो गए, फंस जाते हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार, चूंकि पूछा जाएगा वहां पर, प्राप्त जानकारी के अनुसार जो बाग में लोगों की संख्या थी वो लगभग 20,000 के आसपास बताई गई है और इसमें से 1000 लोग मारे गए हैं। लेकिन सरकारी आंकड़े, चूंकि मारे तो ज्यादा गए थे ये अपन ने देखा था, लेकिन सरकारी आंकड़े केवल कितना बता रहे हैं, 379, लेकिन सरकारी आंकड़ों में यह संख्या तीन सौ उन्यासी बताई गई है। इस घटना की जानकारी जैसे ही लोगों को प्राप्त हुई, उनमें सरकार के विरुद्ध आक्रोश और गुस्सा भड़क उठा, है ना, गुस्सा भड़क उठा। और अमृतसर तथा पंजाब, क्योंकि पहले तो अमृतसर बस में मार्शल लॉ लगा था, अब क्या कर दिया, अमृतसर तथा पंजाब में तनाव का माहौल हो गया। अब सरकार को भी इस स्थिति पर काबू पाना था, तो सरकार स्थिति को काबू पाने के लिए क्या करेगी, मार्शल लॉ को बढ़ा देगी। तो वो क्या करेगी, पूरे पंजाब के अंदर मार्शल लॉ लगा देगी।
ये घटना की जानकारी हमने दे दी। अब हम अपने संपादक से निवेदन कर रहे हैं, अतः मैं निवेदन करती हूं या करता हूं कि इस समाचार को अपने, है ना, यहां पर अगर आप पुरुष हैं तो आप करता हूं लिखेंगे, अगर आप महिला हैं तो करती हूं लिखेंगे, है ना। मतलब अगर गर्ल्स बॉय कॉन्सेप्ट है तो करता करती आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। इस समाचार को अपने अखबार के मुख्य पृष्ठ पर छापें, जिससे संपूर्ण विश्व और भारतवर्ष को इस जानकारी, इसकी जानकारी मिले। जो अंग्रेजी सरकार जनरल डायर को ब्रिटिश साम्राज्य का क्या बता रही है, रक्षक, अवार्ड भी दिया था इनने बाद में, रक्षक कहकर सम्मानित कर रही है, उसके इस अमानवीय कृत्य के लिए दंडित किया जाए। ठीक, और नीचे क्या लिख देंगे, जय हिंद, चूंकि आप भारत के हैं, और भवदिया या भवदी, अगर आप गर्ल्स हैं तो भवदिया लिखेंगे, पुरुष हैं या लड़के हैं तो भवदीय लिखेंगे। नीचे अपना नाम, चूंकि पेपर में नाम नहीं लिखना तो काखा गा, राहुल कुमार, विजय कुमार, है ना, ऐसे कुछ, अरुण कुमार, ऐसे कुछ आपको नाम लिख देने हैं। तो इसके अंतर्गत ये बताया गया। एक बार और देख लो कैसे बताएंगे। अब जब आपको ये जानकारी देनी है तो कैसे देंगे, हम अपने संपादक का नाम, पेपर का नाम, उसका मुख्यालय, फिर महोदय से स्टार्ट करेंगे। बताएंगे कि चूंकि हमें, हम उस टाइम पर हैं तो हमें आज की घटना बतानी है, तो हम आज की घटना शाम को भेज रहे हैं, तो हम लिख रहे हैं वहां पर कि आज 13 अप्रैल 1919 की शाम को जलियांवाला बाग में एक भयंकर हत्याकांड हुआ, जिसने क्या किया, मानवता को शर्मिंदा कर दिया। इसमें एक ओर तो अपने आप को सभ्य कहने वाले अंग्रेज और दूसरी ओर असभ्य और अशिक्षित माने जाने वाले भारतीय थे। यह घटना इस प्रकार घटी, उसमें आगे बढ़ते चलेंगे। घटना इस प्रकार घटी कि वहां के दो स्थानीय नेता डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल मलिक की गिरफ्तारी के विरोध में सार्वजनिक हड़ताल हो गई तथा हर जगह क्या होने लगी, जनसभाओं का आयोजन होने लगा। आज इसी समय आज 13 अप्रैल को बैसाखी के मेले का भी आयोजन होना था और बैसाखी के मेले में लोग सम्मिलित होने के लिए इस बाग में एकत्रित हुए। इसी बाग में पहले से एक शांतिपूर्ण सभा चल रही थी। अचानक जनरल डायर वहां पहुंचा और उस सेना की टुकड़ी के साथ वहां पहुंचा। उसने बाग के मुख्य द्वार को बंद कर दिया और बिना चेतावनी के क्या कर दिया, निहत्थे, चूंकि इनके हथियार तो थे नहीं, निहत्थे लोगों पर गोली चलाना का आदेश दे दिया। गोली कितनी मिनट तक चली, 10 मिनट तक गोली चली, लेकिन लोगों के पास बचाव का कोई मार्ग नहीं था। प्राप्त जानकारी के अनुसार भीड़ कितनी थी, 20,000 की थी, जिनमें मरने वालों की संख्या लगभग 1000 बताई गई है, जो सरकारी आंकड़ों में केवल तीन सौ उन्यासी बताई जा रही है। इस घटना की जानकारी जैसे ही लोगों को प्राप्त हुई, सरकार के विरुद्ध आक्रोश और गुस्सा भड़क उठा। अमृतसर तथा पंजाब के अन्य भागों में तनाव का माहौल हो गया। सरकार ने स्थिति पर काबू पाने के लिए पंजाब में मार्शल लॉ लगा दिया। मैं सरकार से निवेदन करता हूं या करती हूं कि इस समाचार को अपने मुख्य पृष्ठ पर छापें, जिससे संपूर्ण विश्व और भारत वर्ष को इसकी जानकारी मिले। जो अंग्रेजी सरकार जनरल डायर को साम्राज्य का रक्षक कहकर सम्मानित कर रही है, उसको इसके उसको उसके इस अमानवीय कृत्य के लिए दंडित किया जाए। नीचे फिर अपना जय हिंद, फिर अपना नाम, तो नाम कैसे, भवदिया या भवदी लिखकर अपना नाम लिख देंगे। पेपर में नाम नहीं लिखना है, आप कुछ दूसरा नाम लिखेंगे, अपना नाम नहीं लिखेंगे, या काखा लिख के छोड़ देंगे।
अब ऐसी ही एक घटना घटी जिसमें बोला गया कि साइमन कमीशन जब भारत आया तो उसके दौरान भारत में जो घटनाएं घट रही हैं उसकी जानकारी आपको अपने संपादक को देनी है। कैसे लिखेंगे? संपादक नवजागरण या दैनिक भास्कर या द हिंदू जो भी लिख रहे हैं, ये इनका जहां भी मुख्यालय होगा, तो कलकत्ता, इनका मुख्यालय कलकत्ता है तो इन्होंने लिख दिया कलकत्ता महोदय। फरवरी 1928 को इंग्लैंड की सरकार ने सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक सात सदस्यों का कमीशन भारत भेजा। इस कमीशन का मुख्य उद्देश्य संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था और उसके बारे में सुझाव देना था। इस कमीशन में एक भी भारतीय नहीं था, अतः इस कमीशन का घोर विरोध होने लगा। साइमन को इस कमीशन को काले झंडे दिखाए गए, साइमन वापस जाओ के नारे लगाए गए, ये यहां पर देखने को आया। साइमन कमीशन का प्रदर्शन का नेतृत्व लाला लाजपत राय के नेतृत्व में हो रहा था। इस कमीशन में जहां कोई भी भारतीय नहीं था, वहीं जब इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी तो वो रिपोर्ट भी क्या थी, अपूर्ण थी और अव्यवहारिक थी। मतलब वो उसकी कोई ऐसी नहीं थी कि वो आज के हिसाब से व्यवहारिक थी, मतलब उस समय के हिसाब से व्यवहारिक थी, अव्यवहारिक थी। इसमें औपनिवेशिक साम्राज्य का उल्लेख ही नहीं था और ना ही इसमें अधिराज्य की स्थिति को स्पष्ट किया गया था कि हमारी जो हम जो कब्जा किया गया राज्य है उसकी क्या स्थिति है उसको भी स्पष्ट नहीं किया था। और केंद्र में उत्तरदायी सरकार की स्थापना का कोई उल्लेख नहीं था। कमीशन किस लिए आया था? भारत में संवैधानिक चीजों की जांच करने के लिए। इन रिपोर्ट में इन सब चीजों का उल्लेख नहीं था। कमीशन ने वयस्क मताधिकार की मांग, जो वयस्क मताधिकार मतलब 18 से, जैसे अभी भारत में क्या है, जिनकी उम्र 18 साल हो गई है वो वोट डाल सकते हैं, तो ये वोट डालने वाली मांग को भी उनने अव्यवहारिक बता दिया कि बोले ये व्यवहारिक नहीं है। अतः रिपोर्ट से भारतीय संतुष्ट नहीं हुए या ये रिपोर्ट भारतीयों को संतुष्ट नहीं कर पाई, इसी कारण चारों ओर इसका विरोध हुआ। इस रिपोर्ट द्वारा सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया गया। यह सरकार के भारत के प्रति गलत उद्देश्यों को उजागर करती है। सरकार की जगह आप ब्रिटिश सरकार भी लिख सकते हैं कि यह ब्रिटिश सरकार के भारत के प्रति गलत उद्देश्यों को उजागर करती है। अतः मैं आपसे निवेदन करती हूं कि इस रिपोर्ट को आप अपने अखबार के मुख्य पृष्ठ पर छापें और भारतीयों की भावनाओं पर आघात करने वाली अंग्रेजी सरकार की आलोचना करें। फिर लास्ट में क्या लिख देंगे, जय हिंद, भवदी या भवदिया, और आपका काका का नाम राहुल कुमार, जो भी अब अपना नाम नहीं लिखना पड़ता है पेपर में, कोई दूसरा नाम या फिर ऐसे ही काका खा लिखकर छोड़ दें। तो ये वाली बातें हमने यहां पर देखी हुई थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहने वाला है, तो अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत माता की छवि और जर्मेनिया में जो उनकी माता की छवि बनाई गई, जर्मेनिया में एकता के लिए जो भी, चूंकि भारत माता की छवि क्यों बनाई गई थी, ताकि हमें राष्ट्रीय एकता के प्रतीक के रूप में रखी गई थी। तो इन दोनों छवियों के बारे में आपको ये देखना है कि भाई ये दोनों छवियां कैसी हैं। तो सबसे पहले इन दोनों छवियों को आप देख लीजिए, क्योंकि भारत की जो छवि है या भारत माता की जो छवि है, आप ये दोनों फोटो देख लीजिए। ये जर्मेनिया वाली फोटो है, जर्मेनिया में ये छवि चलती थी, और ये भारत माता की फोटो है। अब इन दोनों, ये जो भारत माता की फोटो है ये अविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा बनाई गई, और ये वाली जो फोटो है जर्मेनिया की, ये फिलिप वेट के द्वारा बनाई गई।
अविंद्रनाथ टैगोर की जो फोटो है, इसी फोटो को, ये फेमस फोटो थी और इसी फोटो को आधार बनाकर इसमें फिर बदलाव किए गए। अलग अलग जगह पर भारत माता अलग अलग प्रकार से बताई गई, कहीं शेर पर सवार, कहीं शेर और हाथी बैठे हुए हैं, हाथ में त्रिशूल है, लेकिन बेसिक चित्र ये देखने में आया। और ये वाली फोटो जर्मेनिया की है, तो आप थोड़ा सा एक बार गौर से दोनों फोटोओं को देख लीजिए और दोनों में अंतर व्यक्त हमको करना है, तो हम अंतर लिखेंगे कि दोनों में क्या अंतर होंगे। तो एक बार अच्छे से देख लीजिए, दिमाग में बैठ गई दोनों फोटो, दोनों फोटो बैठ गई। तो चलिए हम देखते हैं अंतर की तरफ क्या होगा। तो सबसे पहला अंतर तो आ जाएगा कि इनका निर्माता या इनको बनाने वाला, इनका पेंटर या चित्रकार कौन है। तो जो भारत माता की छवि है वो भारत की पहली फेमस पिक्चर जो बनाई थी, किसने बनाई थी? अविंद्रनाथ टैगोर ने। कब बनाई? 1905 में। ये भारत माता की पहली फेमस चित्र इनके द्वारा बनाया गया। जबकि अगर आप देखें कि आ, जर्मेनिया में छवि किसके द्वारा बनाई गई? जर्मेनिया में छवि बनाई गई फिलिप बेट के द्वारा 1848 के अंदर हमें यह देखने में आएगी। फिर दूसरा ही बात आती है कि अब फोटो आपने जब गौर से देखा है तो अब हमें इनके भावों के बारे में देखना है कि ये फोटो देखने में कैसी लग रही है। तो आपने भारत माता की फोटो देखी है तो भारत माता की फोटो कैसी लग रही है? भारत माता को एक मां के तरीके से बताया गया है, मतलब माता बताया गया है तो एक मां के रूप में। अब मां कैसी बताई गई है? तो अन्नपूर्णा के रूप में। अन्नपूर्णा मतलब जो आपके खाने पीने की हर चीजों की पूर्ति कर देती है, उस रूप में इनको बताया गया है। अब फोटो में और गौर से देखें तो क्या है, उनके एक हाथ में क्या देखने को मिलेगी आपको? एक हाथ में माला देखने को मिलेगी, एक हाथ में पुस्तक देखने को मिलेगी, एक हाथ में भोजन और एक हाथ में कपड़ा। यही चीजें हैं ना कि आप पढ़े लिखे लो, आप कपड़ा हो, खाना पीना हो, तो ये सारी चीजें इनके बारे में बताई गई थी। ये भारत, और ये क्या कर रही हैं, ये भारतीयों को ये चीज प्रदान कर रही हैं। तो ये भारत माता की फोटो में आपने देखा होगा। जबकि अगर हम जर्मेनिया की फोटो देखें तो जर्मेनिया में जो फोटो बनाई गई है उसमें क्या देखने में आ रहा है कि वो जर्मेनिया में जो राइन नदी है उसका पहरा देते हुए हमें दिखाई दे रही है। ठीक, अब अगला पॉइंट क्या देखेंगे इसमें? अगला पॉइंट देखेंगे कि भारत माता आपको देखने में ओवरऑल कैसी लग रही है। हमने ये तो बता दिया कि भाई भारत माता के हाथ में एक में पुस्तक है, आ, ना, एक एक के अंदर कपड़ा है, एक के अंदर खाने वाली कोई चीजें हैं, ऐसी इनके द्वारा कुछ बता दिया गया। अब इसमें देखने में आपको लग कैसा रहा है, ये भारत माता अगर ओवरऑल कहें, आपको इतना ना कहना पड़े तो कैसी लग रही है, एक सन्यासी के रूप में देखने को मिल रही। कैसी? सन्यासिनी, एक सन्यासिनी के रूप में आप इनको देख पा रहे हैं। जबकि जर्मेनिया वाली में क्या देख रहे हैं कि जर्मेनिया की जो फोटो है उसमें क्या है, तलवार है उनके हाथ में, वो तलवार के साथ खड़ी हुई है। ठीक, भारत माता को सन्यासी के रूप में बताया गया है और उनके हाथ में त्रिशूल भी दिया गया है। जब दूसरी फोटो आप देखेंगे जिसमें त्रिशूल दिया गया है और उनके आसपास हाथी और शेर भी देखने को मिलेगा, तो उनके एक हाथ में त्रिशूल दे दिया गया है, त्रिशूल दिया गया है और पास में क्या है, हाथी और शेर आपको देखने को मिल रहे हैं। इन दोनों के बीच में वो खड़ी हैं, कई फोटोओं में इनके पास खड़ी हैं, कई में शेर पर सवार हैं, ऐसी बातें देखने को मिलती हैं। और ये दोनों ही पशु क्या है, ये दोनों जानवर किस तरीके से उपयोग होते हैं, शेर को शक्ति का प्रतीक माना जाता है, हाथी को शक्ति का प्रतीक माना जाता है। तो ये क्या है, शक्ति और सत्ता के प्रतीक के रूप में दिखाई दे रही है। जबकि जर्मेनिया में क्या है कि इनकी हाथ में तलवार है और तलवार के ऊपर क्या लिखा हुआ है, खुदा का मतलब उस पर खुदाई करके क्या लिखा है, जर्मन तलवार और राइन नदी की रक्षा करते हुए वो यहाँ पर दिखाई गई हैं। ये दोनों बातें क्लियर। अब अगली आती है कि अगला पॉइंट जो आप देखेंगे, चौथा अगला पॉइंट, इसमें क्या देखेंगे आप, भारत माता की दोनों छवियों में जो भी चल रही थी अविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा और उसके बाद जो उसमें बदलाव किए गए उनमें क्या बताया गया है कि इनको शांत दिखाया गया है, गंभीर दिखाया गया है और आध्यात्मिक गुण, मतलब कैसे गुण है इनके अंदर, देवीय गुणों से, देवीय भाव इनके चेहरे पर प्रकट किया गया है, ऐसा बताया है कि ये देवीय भाव प्रकट कर रहे हैं। तो इनको हम माता के तरीके से या देवी के तरीके से भी पूजा करते हैं। जबकि आप जर्मेनिया वाली चित्र देखेंगे तो इसमें क्या है, रौद्र, रौद्र मतलब गुस्सा जैसा चित्र आपको देखने को मिलेगा कि उनमें थोड़ा सा क्रोध है और ये भी क्या है, राष्ट्रीयता और देशभक्ति का प्रतीक देखने में आया है। अगला पॉइंट कि भारत माता की जो छवि है वो श्रद्धा और राष्ट्रवाद के प्रति आस्था का प्रतीक माना गया है। श्रद्धा समझते हैं ना क्या कहलाता है, क्या कहलाता है श्रद्धा? श्रद्धा कहलाती है जब आप किसी के लिए निष्ठा मतलब भक्ति का भाव रखते हैं, वो श्रद्धा कहलाती है, शांतिपूर्वक सहज तरीके से। तो यहाँ पर क्या है, भारत माता की छवि में क्या है, श्रद्धा और राष्ट्रवाद के प्रति आस्था का प्रतीक बताया गया है। जबकि यहाँ पर क्या है, रौद्र गुणों से युक्त है, क्योंकि दोनों फोटो बनाई किस लिए गई हैं, दोनों तो राष्ट्रवाद के लिए बनाई गई हैं। तो यहाँ पर क्या है कि श्रद्धा का भाव है और यहाँ पर क्या है, रौद्र गुण है। तो हैं दोनों किस चीज के लिए, राष्ट्रवाद के लिए या राष्ट्रीयता का प्रतीक। तो ये वाले क्या हो जाएगी, रौद्र गुणों से युक्त राष्ट्रीयता का, देशभक्ति का प्रतीक यहाँ पर बताया गया है। तो ये क्वेश्चन के अंदर हमने ये वाले पॉइंटों पर डिस्कस किया हुआ था। ठीक, अब एक बार फिर से आप फोटो देख लो, फिर से फोटो देख लो क्या है, अपन ने जो पॉइंट डिस्कस किए हैं वो सही है कि नहीं। सबसे पहला पॉइंट तो आ गया कि भाई इन फो, इस फोटो को किसने बनाया, तो सबसे पहले लिख दिया कि भाई इस फोटो को आ, फिलिप वेट के द्वारा बनाया गया, जबकि भारत माता का प्रसिद्ध चित्र अविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा बनाया गया। फिर दूसरा हमने देखा कि इसमें हमें देखने में क्या लग रहा है, तो इसमें हम देख पा रहे हैं फोटो में कि भारत माता का जो चित्र है उनके चार हाथ दिखाए गए हैं। तो चार हाथ हमारे यहाँ कई सारी देवियों में चार और आठ हाथ बताए गए हैं, तो इन्हें हमने बताया अन्नपूर्णा जैसे। एक हाथ में कपड़ा आप देख रहे हैं, एक हाथ में कपड़ा, एक हाथ में माला, एक हाथ में कुछ खाद्यान्न की चीजें और एक हाथ में कुछ पुस्तकें आप ये देख पा रहे हो। तो हमने ऐसा बताया शांत। अब इनको कैसा देख पा रहे हैं आप, एकदम शांत सन्यासिनी। इनके वस्त्र कैसे बनाए गए हैं, जैसे साधु संत या जो सन्यासिनी है वैसे पहनते हैं, वैसे कपड़े यहाँ पर दिखाए गए हैं। जबकि इनके हाथ में क्या है, तलवार दी गई है जिस पर लिखा हुआ है जर्मन तलवार, और ये क्या कर रही है, राइन राइन नदी का पहरा दे रही हैं। चेहरा आप दोनों का गौर से देखें तो इनमें दिखेगा कि एक में बिल्कुल शांत एकदम श्रद्धा का भाव दिख रहा है, एक में थोड़ा सा गुस्सा देखने को आ रही है। तो ये दोनों राष्ट्रवाद के प्रतीक हैं, फोटो में अंतर है। तो यही अंतर हमने यहाँ पर, ये पाँचों अंतर यहाँ पर लिखे हुए थे, दोनों के नाम लिख दिए, अविन्द्रनाथ टैगोर, फिलिप वेट। फिर यहाँ पर दिखा दिया कि ये कैसी हैं, वहाँ पर बता दिया कि ये राइन नदी का पहरा दे रही हैं। यहाँ पर बता दिया कि इन्हें संन्यासी के रूप में बताया गया है, जिनकी एक हाथ में त्रिशूल है और पास में हाथी और शेर दोनों देख, देखने को मिले, जो सत्ता का प्रतीक है। यहाँ पर बता दिया जर्मन तलवार लेके रखी है, गुस्सा तरीके से रुद्र रूप में देखने को आ रही है।
अब भारत माता की जो दोनों छवियां हैं वो कैसी हैं, शांत गंभीर बताई गई है, और जर्मेनिया की छवि कैसी है, रौद्र गुणों से युक्त बताई गई है। तो ये सारी बातें इसके अंतर्गत करी हैं। तो अगर ये अंतर लिखने को आपको आता है तो आप ऐसे ही पॉइंट बनाकर, इसलिए ये इमेज दिखाई गई है कि आप ये इमेज देख लें, आपके दिमाग में ये दोनों इमेज सेट हो जाए तो आप, आपको मतलब इतने सारे पॉइंट याद ना रहे तो कुछ ना कुछ तो आपको याद रहेगा, तो आप कुछ तो लिख पाएंगे। तो आप ये इमेज जरूर देखें, इमेज देखने से क्या होगा, आप अंतर आसानी से पैदा कर पाएंगे और अंतर आसानी से लिख पाएंगे। स्टार्टिंग कैसे करेंगे, स्टार्टिंग आपको चित्रकार से ही करनी है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो अगले प्रश्न में बात की जा रही है कि असहयोग आंदोलन में, है ना, 1921 में असहयोग आंदोलन में शामिल होने वाले सभी सामाजिक समूहों की सूची बनाइए, है ना, जो भी लोग इसमें शामिल हुए हैं उनकी सूची बनाइए और उनमें से किन्हीं तीन को चुनकर उनकी आशाओं और उनके संघर्ष के बारे में लिखते हुए आंदोलन में शामिल क्यों हुए ऐसा बताइए। तो हमने जब असहयोग आंदोलन पढ़ा था, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? असहयोग आंदोलन पढ़ा है, जिनने नहीं पढ़ा है वो असहयोग आंदोलन वाला Video देख लें और वो देख लेंगे तो उनको ये वाली पॉइंट या इसमें कौन-कौन से लोग आए हैं वो सारी चीजें रिकॉल हो जाएंगी, याद आ जाएगा क्या-क्या है। असहयोग आंदोलन का हमने कॉन्सेप्ट देखा था, गांधी जी ने बोला था कि सहयोग नहीं करेंगे वही असहयोग है। जब हम सहयोग नहीं करेंगे तो इनका अंग्रेजों का जो साम्राज्य है वो जो टिका हुआ है भारत में, भारतीयों के सहयोग के कारण टिका है, तो वो ढह जाएगा, ऐसी बातें करी थी। फिर हमने देखा था कि इस असहयोग आंदोलन के भीतर की अलग-अलग धाराएं, जिसपे हमने देखा था ग्रामीण वर्ग, शहरी वर्ग और बागानों के अंदर, ऐसी हमने तीन अलग-अलग धाराएं देखी थी। हमने देखा था कि शहर के अंदर ये आंदोलन स्टार्ट होता है असहयोग कैसे, शिक्षित वर्ग के साथ और मध्यम वर्ग के साथ। शिक्षित वर्ग मतलब जो पढ़ने पढ़ाने का काम करते थे वो वाले लोग, और मध्यम मतलब जो छोटी मोटी नौकरी करते थे। क्योंकि ज्यादातर भारत में उस समय जो शिक्षित वर्ग था वो ही मिडिल क्लास के अंतर्गत आया करता, सारा नहीं लेकिन अधिकतम आया करता था। तो उनके साथ हमने स्टार्ट किया था। फिर इसके बाद हम गांव के अंदर गए थे, तो गांव में हमने क्या देखा था कि एक हमने किसान वर्ग देखा था, एक हमने आदिवासी वर्ग देखा था, याद है कि नहीं। फिर हम बागानों के अंदर गए थे तो हमने बागानों का श्रमिक वर्ग देखा था। तो हमारे पास ये चार वर्ग आ गए थे, तो हम इन चारों की क्या करेंगे, सूची बना लेंगे। देखो आप इसमें चारों की सूची हम बना लेंगे, क्या है, एक शिक्षित मध्यम वर्ग आ गया, ये व्यापारी वर्ग आ गया, बागान का वर्ग आ गया, और सामान्य जनता जो इसमें रही वो तो इसके, इसके साथ आ ही गई। तो ये वर्गों का हमने समूह बना लिया। अब इनमें से हमें चर्चा करनी है क्या है, तो इसमें लिखेंगे क्या, आप आंसर की स्टार्टिंग कैसे करेंगे कि भारत में, या ऐसा लिखेंगे 1921 में असहयोग आंदोलन में भारत के विभिन्न सामाजिक समूहों ने इस आंदोलन में अपनी अपनी आकांक्षाओं के हिसाब से हिस्सा लिया या अपनी अपनी आकांक्षाओं के साथ हिस्सा लिया। या ऐसा लिखेंगे कि भारत में या 1921 के असहयोग आंदोलन में हिस्सा लेने वाले सामाजिक वर्गों का अपना अप, अपनी अपनी अलग अलग आकांक्षाएं थी।
ठीक, अब इस आंदोलन में जैसे ही शामिल हुए तो इसमें प्रमुख वर्ग जो थे वो कौन कौन से थे वो लिख देंगे। शिक्षित और मध्यम वर्ग हो जाएगा और भारतीय दस्तकार मतलब मजदूर वर्ग जो हो गए वो हो जाएगा, भारतीय किसान हो जाएगा, पूंजीपति वर्ग हो जाएगा, जमींदार वर्ग हो जाएगा, व्यापारिक वर्ग हो जाएगा। ये सभी वर्ग मतलब चूंकि असहयोग में क्या था कि भारत में सब, लगभग सभी लोगों ने योगदान दिया था, तो आप लगभग सबके नाम इसमें लिख सकते हैं। फिर चूंकि हमने जो चार पांच वर्गों को अलग अलग बांट के पढ़ा था उनमें से किन्हीं तीन को लिखना है, तो अपन सबसे पहले देखते हैं कि शिक्षित मध्यम वर्ग की बात की गई है। शिक्षित मध्यम वर्ग क्या था, हमने देखा था ये वाली शाखा कहां स्टार्ट हुई थी, शहरों के अंदर स्टार्ट हुई थी, जिसमें ये कहा जा रहा था कि जो भी लोग नौकरी कर रहे हैं वो छोड़ेंगे, छात्रों ने स्कूल कॉलेज जाना छोड़ दिया, जो वकील हैं उन्होंने क्या किया, अदालतों में जाना छोड़ दिया। तो ये वाली बातें हमने यहाँ पर देखी हुई थी। तो आप यहाँ देखें इसमें क्या है कि शिक्षित मध्यम वर्ग ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी, ये स्टार्टिंग हमने पढ़ी हुई थी। इसमें क्या था कि हजारों विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज छोड़ दिया था, वो जा नहीं रहे थे वहां पर। शिक्षकों ने भी क्या दे दिए थे, इस्तीफे दे दिए थे। वकीलों ने भी क्या कर दिया था कि मुकदमे नहीं लड़ेंगे, तो ये वाले वर्ग भी ये इसके अंदर थे, शहरी वर्ग के अंदर या शिक्षित वर्ग के अंदर। और ये शिक्षित वर्ग आंदोलन में शामिल क्यों हुआ था, क्योंकि उन्हें लग रहा था, देखो अंग्रेजों में समस्या क्या थी कि अंग्रेज जब सरकारी नौकरी में लिया करते थे ना, तो आप चाहे उनके बराबर पढ़े लिखे हो या ना हो, अगर अंग्रेज आपसे कम पढ़ा लिखा भी है, आपसे कम योग्यता भी रखता है, तब भी वो आपसे ऊपर वाली नौकरी ही पाएगा। आप उनके बराबर पढ़े लिखे हैं, आपको आता भी ज्यादा है, आप संघर्ष भी ज्यादा कर कर आए हैं, आप समझते भी चीजों को ज्यादा हैं, लेकिन फिर भी आपको बड़ी नौकरी नहीं मिलेगी, आपको एक छोटी नौकरी से ही अपना गुजारा करना पड़ेगा। तो शिक्षित वर्ग चाहता था कि यार हम जब बराबर पढ़े लिखे हैं तो हमें भी ऊपर की नौकरियों के अंदर हिस्सा दिया जाए। तो यहां पर क्या था, देखिए आप कि उनको क्या था कि बराबर पढ़े लिखे अंग्रेज उनके अफसर बन जाते थे, जबकि भारतीय लोग क्या है, केवल भारतीय लोग क्या है अंग्रेजों के मुकाबले में केवल क्या थे, क्लर्क बनकर रह जाते थे। क्लर्क मतलब वो असिस्टेंट वाला काम, फाइल उठाते रहे, जबकि वो सामने वाला अधिकारी बना वो अपन से कम जानता है, अपन से पढ़ने में भी कम था, पेपर में नंबर भी कम आ रहे थे, लेकिन क्राइटेरिया क्या था कि अंग्रेज अधिकारी बनेगा और भारतीय क्लर्क या फोर्थ ग्रेड की नौकरी में जाएगा। तो ये यहां पर तो इस चीज को लेकर ये आंदोलन में शामिल हुए थे। उनका मानना था कि हम पैदा हुए हैं क्लर्क बनेंगे और क्लर्क क्लर्क बने रहकर ही हम मर जाएंगे। तो इस भेदभावपूर्ण नीति के विरोध में ये क्या हुए थे, अंग्रेजी सरकार के विरोध में शिक्षित वर्ग शामिल हुआ था। समझ में आई बात कि इसमें क्या लिखेंगे, ठीक। अब देखो, अब दूसरा वर्ग जो है जिसको आप व्यापारी वर्ग कह रहे हैं, तो व्यापारी वर्ग क्या है, व्यापारी वर्ग के बारे में भी हमने देखा था कि व्यापारी वर्ग जो विश्व युद्ध प्रथम हुआ था उसमें क्या था, व्यापारी वर्ग को काफी फायदा हुआ था, उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो गई थी, वो ताकतवर भी हो गए थे। वो क्या चाहते थे, उनकी आकांक्षा क्या थी, वो चाहते थे कि भाई एक ऐसा देश बन जाए, उनके लिए औपनिवेश के खिलाफ असहयोग का मतलब क्या था कि एक ऐसा देश जहां पर वो निर्बाध रूप से अपना व्यापार कर सके, ये व्यापारियों के लिए मेन मतलब हुआ करता था। तो व्यापारियों ने क्या किया कि उनने विदेशी चीजों का व्यापार करने या विदेशी पैसा लेने से इंकार कर दिया।
कारण क्या था कि वो अंग्रेजी सरकार की गलत नीतियों के कारण इसका विरोध कर रहे थे। कैसी नीतियां? व्यापारिक नीतियां। आपने कुछ मंगाया, बोले हमसे बिना पूछे कैसे मंगा लिया, तो आपको टैक्स लगेगा। तो वो उनकी गलत व्यापारिक नीतियों का पूरी तरह से उनका विरोध कर रहे थे। उनकी व्यापारिक नीतियों के कारण इनका व्यापार भी खराब हो रहा था। अंग्रेज क्या करते थे कि सस्ते दामों में भारत से कच्चा माल ले जाते थे, विदेश में वो कच्चा माल बनाते थे अपने मतलब इंग्लैंड में, और फिर जब वो माल आता था तो भारत में महंगे दामों पर बेचा करते थे। तो इससे क्या हो रहा था, भारतीय व्यापारियों को नुकसान होता था। कैसा? आप देखें, भारत में हमने देखा था कि हमने देखा कि असहयोग के दौरान खास तौर से विदेशी वस्तुओं का या कपड़े का बहिष्कार किया गया, जिसको हमने कहा स्वदेशी आंदोलन। अब विदेशी कपड़े का बहिष्कार किया था तो यह भी देखा था कि भाई कोई व्यक्ति बिना कपड़े का तो रहेगा नहीं, कपड़ा तो जरूरी है उसको, कपड़ा तो चाहिए। जब कपड़ा उसको चाहिए तो फिर वो क्या करेगा, तो भारत से ही कुछ खादी वगैरह उसने खरीदना स्टार्ट किया था। खादी क्या थी, महंगी थी, और अंग्रेज क्या कर रहे थे, यहाँ से कॉटन ले जाते थे और अपने यहाँ फैक्ट्री में बनाते थे, तो लेबर कम लगती थी, प्रोडक्शन ज्यादा होता था, इस कारण से चीजें क्या थी, सस्ती थी। तो वो यहाँ से कच्चा माल ले जाएंगे, अगर वो कच्चा माल ना ले जाए तो हो सकता है यहाँ कच्चा माल ज्यादा हो, यहाँ पर ज्यादा लोग बनाए तो हो सकता है खादी के दाम भी यहाँ पर गिर जाते। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, फैक्ट्रियों के अंदर कॉटन जाने लगा, फैक्ट्रियों के अंदर कपास जाने लगा, यहां पर कच्चे माल की आपूर्ति नहीं हो पाई भारत में। वो आपूर्ति कहां हो रही थी, इंग्लैंड के अंदर। वहां फैक्ट्री से माल बनकर आ गया और फैक्ट्री से माल बनकर आया और यहां पर उसे थोड़ा सा भारतीय कपड़े कंपैरिजन में सस्ता लेकिन ज्यादा मुनाफा कमाकर बेचा जाने लगा। इससे व्यापारी वर्ग पूरी तरीके से परेशान था, तो वो भी इनके विरोध में आंदोलन में आ गया। तो व्यापारी वर्ग का उद्देश्य क्या हो गया, व्यापारी चाहते थे कि एक ऐसा वो औपनिवेशिक राज्य की जो व्यापार विरोधी नीतियां थी उनका विरोध चाहते थे, आयात में सुरक्षा चाहते थे कि हम आयात निर्यात कर रहे हैं तो उसमें सुरक्षा चाहते थे। इसके लिए उन्होंने दो ऑर्गेनाइजेशन भी बनाए थे, जिनमें से एक प्रमुख ऑर्गेनाइजेशन फिक्की भी था, हमने देखा हुआ था। और वो क्या चाह रहे थे कि भाई जो भी चल रहा है यहाँ पर, इसी कारण से उन्होंने क्या किया था, स्वदेशी और जो भी सॉरी विदेशी जो कपड़े हैं उनका बहिष्कार किया था कि हम ना तो विदेशी कपड़ा खरीदेंगे ना उसको हम बेचेंगे। बागान के मजदूरों के लिए इसका अपना एक अलग मतलब था। अपन ने देखा था कि बागान के मजदूरों के लिए मतलब क्या था। बागान के मजदूर कह रहे थे कि हमें तो इस स्वराज्य के मतलब से क्या हो गई है, आजादी मिल गई है। मतलब कैसी आजादी, वो चार दीवारी के अंदर जहां रह रहे थे उससे जब चाहें तब आना जाना स्टार्ट कर दें। तो इनके लिए जो अवधारणा थी वो उनने कुछ अलग ही तरीके से समझ में आई। उनके लिए क्या था कि चार दीवारियों से बाहर निकलकर, चार दीवारियों से बाहर निकलकर हम आंदोलन करेंगे। तो गांधी ने स्वराज की घोषणा की तो ये क्या करने लगे, अपने अधिकारियों की अवहेलना करने लगे। इनको लगा कि गांधी राज आ गया है, अब सब कोई हम अपने गांव जा सकता है, हर एक व्यक्ति को जमीन मिलेगी। तो इस आशा में क्या हुए, ये अपने घरों की ओर लौटे।
लेकिन और क्यों लौटे? क्योंकि उनको लग रहा था कि हर एक व्यक्ति को गांधी राज में जमीन मिल जाएगी, लेकिन ये जा नहीं पाते हैं। नहीं जा पाने के पीछे आपको कारण पता है क्यों नहीं जा पाते हैं? क्योंकि हड़ताल चल रही थी। हड़ताल चल रही थी तो रेलवे और दूसरे जो भी आपके साधन थे यात्रा के, सब जगह हड़ताल थी, तो ये जा नहीं पाए, रुक गए। पुलिस ने पकड़कर इनको पीटा भी था। तो बागानों बागानों में जो मजदूर थे उनके लिए क्या मतलब हो गया? उनके लिए मतलब ये था कि स्वतंत्रता, इन चार दीवारों से या जिस एक्ट के तहत उनको रजिस्टर्ड कर कर बागानों में मजदूरी कराई जा रही है उससे फ्रीडम, गांव में रहें, अपनी खेती करें, तो मजदूरों के लिए था। एक वर्ग है जिसको कहते हैं सामान्य जनता। सामान्य जनता के लिए जन आंदोलन था, क्योंकि आम जनता ने क्या किया, विदेशी कपड़ों और विदेशी चीजों का बहिष्कार कर दिया। हमने देखा था कि जब ये बहिष्कार हो रहा था तो विदेशी कपड़े का आयात लगभग आधा हो गया था। 102 करोड़ से लगभग संतावन करोड़ के आसपास का हमने डेटा देखा हुआ था। इस दौरान सामान्य व्यक्ति ने या जो सामान्य जनमानस उसने क्या किया, शराब की दुकानों के सामने पिकेटिंग की थी। पिकेटिंग भी मैंने आपको बताया था क्या है, दुकान के बाहर धरना दे देना और उसे जो भी लोग बैठे हुए हैं जिनने पिकेटिंग कर दी है, रास्ता अवरुद्ध कर देना, रास्ता रोक लेना, उसको पिकेटिंग कहते हैं। कपड़ों की होली जलाई जाना, मतलब जो भी विदेशी कपड़ा है उसकी होली जलाना। तो आम जनता क्यों परेशान थी? अंग्रेजों के अत्याचार से बहुत दुखी हो चुकी थी, तो उस अत्याचार के विरोध में इनने इस आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया हुआ था। ठीक, तो ये बात समझ में आई ना कि ये चार चीजें अपन ने ले ली। लिखना कोई तीन के बारे में है तो आप, आप इनमें से कोई तीन उठाकर लिख सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन समझ में आया ना क्या है? देखो एक बार और देख लो क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, असहयोग आंदोलन में जो अलग अलग वर्ग के लोग शामिल हुए हैं उनकी सूची बनाओ और उनमें से किसी तीन के बारे में लिखो। वर्ग कौन से हो गए? शिक्षित वर्ग, भारतीय दस्तकार, मजदूर वर्ग, किसान वर्ग, पूंजीपति जिनको उद्योगपति भी कहते हैं, जमींदार वर्ग और व्यापारिक वर्ग। तो इनके बारे में हमने तीनों के बारे में, चारों के बारे में देख लिया। अब देखो ये अगला प्रश्न आप देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि नमक यात्रा की चर्चा करते हुए स्पष्ट करें कि ये उपनिवेशवाद के खिलाफ प्रतिरोध का एक असरदार प्रतीक था। उपनिवेशवाद आपको पता है कि जब हमें गुलाम बनाया गया तो हमारी चीजों का दोहन करके इंग्लैंड ले जाते थे, अपने देश का भला कर रहे थे, तो उसका उसके खिलाफ जो है उनकी जो नीति थी उसके खिलाफ ये बहुत अच्छा एक आंदोलन था और एक असरदार प्रतीक के रूप में आया। तो अब ये नमक यात्रा से क्या चालू हुआ था, जिसको आप कहते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसके पहले भी गांधी जी एक आंदोलन कर चुके थे जिसको आप असहयोग आंदोलन के नाम से जान रहे थे। इस बीच में हमने तीन चार स्टेप देखे थे जब हम सविनय अवज्ञा की ओर गए थे। तो जिस भी व्यक्ति ने इस आ, नमक यात्रा वाले Video ना देखे हो तो वो नमक यात्रा वाले Video भी देख लें तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिखने में बहुत मदद मिलेगी। ठीक, चूंकि हम जो भी पढ़ रहे हैं वो ज्यादातर कोशिश कर रहे हैं कि स्टोरी फॉर्म में पढ़ें ताकि हमारे दिमाग में याद रहे। अब देखना नमक यात्रा में हुआ, क्या हुआ था, गांधी जी एक बड़ा आंदोलन खड़ा करना चाह रहे थे और गांधी जी उस आंदोलन को व्यक्तियों की रोजमर्रा की चीजों से जोड़ना चाह रहे थे। रोजमर्रा की चीजें क्या, तो गांधी जी को इसमें एक चीज मिल गई थी, इसको कहते हैं नमक। तो गांधी जी ने नमक का मुद्दा उठाया और आगे की तरफ बढ़े। तो जब आगे की तरफ बढ़े तो उन्होंने एक यात्रा की थी, इस कारण से इसको क्या कहा था, नमक यात्रा। यहां पर ये ऐसा भी बदल कर कह सकते हैं, नमक यात्रा की जगह क्वेश्चन में लिख सकते हैं कि दांडी यात्रा की चर्चा करते हुए, चूंकि उस यात्रा को आप दांडी भी कहते हैं तो दांडी यात्रा भी क्वेश्चन में मिल सकता है। आंसर दोनों का आपका सेम रहेगा। होगा क्या, कैसे स्टार्ट हुई थी तो उसमें ये देखें, गांधी जी ने 31 जनवरी 1930 को भारत के वायसराय लॉर्ड इरविन को एक पत्र लिखा और पत्र में अपनी 11 मांगों का उल्लेख किया। कैसी मांगे थी? ये मांगे कुछ सामान्य थी, कुछ औद्योगिक लोगों से लेकर कुछ जन सामान्य की मांगे थी, अलग अलग समुदाय की मांगों को इकट्ठा किया और इसमें एक बड़ी मांग कौन सी थी? नमक कर को खत्म करना। इसमें नमक का टैक्स ये लोग लिया करते थे, ये वाली मांग का भी इनके द्वारा विरोध किया गया था। तो 11 मांगों का उल्लेख किया था, ये पत्र उन्होंने भेज दिया। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण मांग कौन सी थी? नमक कर ये नमक कर खत्म कर दो। हमने देखा था कि टैक्स लगता है इसके ऊपर। तो अब नमक क्या है? नमक तो सबके खाने में होता है, चाहे अमीर और गरीब हो, इस कारण से गांधी ने उठाया था। नमक का अमीर और गरीब सभी प्रयोग करते हैं, यह भोजन का अभिन्न हिस्सा है। अभिन्न का मतलब ऐसी जगह, मतलब बिना नमक के खाना तो खा नहीं सकते ना अपन, खा सकते हैं क्या? नहीं खा सकते। आप नमक तो चाहिए ही आपको, एक दिन आप बिना नमक के खा लोगे, दो दिन खा लोगे, लेकिन रोज रोज तो बिना नमक के नहीं खा सकते ना। तो ये भोजन का अभिन्न हिस्सा था यहाँ पर। तो इनने क्या किया कि नमक कर जो है ब्रिटिश सरकार का, गांधी जी ने क्या कहा कि नमक कर जो है, नमक पर जो कर लगा रहा है ब्रिटिश सरकार का सबसे दमनकारी पहलू है। जो गरीब व्यक्ति भी है, हमारे यहाँ पर गांव में आप देखें कि लोग क्या करते हैं, नमक का ढेला ले लेते हैं, प्याज ले लेते हैं और खाना खा लेते हैं। नमक रोटी कई सारे गांव के बच्चों ने खाई भी होगी, नमक रोटी, गुड़ रोटी, नमक और छाछ के साथ रोटी, मट्ठा रोटी इसको कहते हैं आप। तो अब ये सारी बातें यहाँ पर देखने में आई, लेकिन अब अंग्रेज इस पर भी टैक्स लगा रहे हैं। नमक समझते हो ना कि उधार मिल जाता है, उसके लिए कोई पैसा लेने की जरूरत नहीं होती है कि आप पैसा जेब में लेकर जाएं। आप बगल वाले के पास जाएं कि भैया नमक के दो ढेला देना, ना रोटी खाना है, तो दे देता है वो, पैसे नहीं मांगता है। हमारे यहाँ कहते हैं ना, नमक, किसी का नमक खाया है तो नमक हलाली नहीं करना, उस पर भी ये पैसा ले रहे थे। तो गांधी जी ने इनके खिलाफ क्या कर दिया कि भाई जो नमक पर आप कर लगा रहे हैं वो आपका सबसे दमनकारी पहलू है। समय दिया इरविन को कि भाई 11 मार्च तक का समय है तुम्हारे पास। देखो आप 31 जनवरी से 11 मार्च, पूरी फरवरी मिल गई और 11 दिन और मिल गए। ये समय दे दिया कि भाई इतने दिन में तुम डिसाइड कर लो हमारी ये मांगें माननी है कि नहीं माननी है। अगर आप डिसाइड नहीं करते हो तो फिर हम क्या करेंगे, आंदोलन करेंगे। तो उनने क्या किया कि मांगे नहीं मानी, चूंकि लॉर्ड इरविन क्या था, भारत का वायसराय था। तो 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने क्या कर दिया, अपने कुछ अनुयायियों के साथ, अपने कुछ स्वयंसेवकों के साथ, कितने स्वयंसेवक लिए, 78 स्वयंसेवकों के साथ गुजरात में ही उनका जो आश्रम है अहम, गांधीनगर के पास, जिसको आप कहते हैं साबरमती आश्रम, तो साबरमती आश्रम से और गुजरात में ही एक और जगह है जिसको कहते हैं दांडी, ये कहां पर आएगी, समुद्र तट पर। अपन ने ये बात भी करी थी कि हो सकता है आपसे मैप में बनाने के लिए ये आ जाए, तो ये ऐसा गुजरात का नक्शा आप देख पाएंगे। तो साबरमती आपको यहां देखने को मिल जाएगा और दांडी यहां देखने को मिल जाएगा समुद्र के किनारे। तो इस समुद्र के किनारे इनने ये वाली यात्रा की, और ये यात्रा कैसी की गई यहां पर, इस यात्रा जो की गई इनने, तो ये यात्रा 6 अप्रैल को खत्म हो जाती है। 6 अप्रैल को वहां पहुंचते हैं और वहां पहुंचकर कहां पहुंचते हैं, दांडी पहुंचते हैं। दांडी पहुंचकर उन्होंने क्या किया, पानी को उबाला और पानी को उबाल कर क्या करते हैं, नमक बना देते हैं और नमक कानून को तोड़ देते हैं, नमक कानून का उल्लंघन कर देते हैं। तो अब इस आंदोलन के साथ भारत भर में अलग अलग जगह पर इस प्रकार के आंदोलन स्टार्ट हो जाते हैं।
देखो अब क्या हुआ कि इसका असरदार प्रतीक के रूप में कैसे देख रहे हैं, क्योंकि लोगों, अब गांधी जी ने क्या किया, क्या किया इस आंदोलन के दौरान, उनने कहा कि भाई आपको केवल असहयोग नहीं, साथ साथ में क्या करना है, औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन भी करने का आह्वान किया। तो ये भी इनके द्वारा किया गया। तो लोगों ने क्या किया, नमक कानून तोड़े, नमक गोदामों को लूटा, जहां पर नमक नहीं बना सकते हैं वहां पर क्या किया गया, जंगल कानूनों को लूटा गया। नमक कहां पर बनाते हैं, हमेशा समुद्र के किनारे पर। ये सब समुद्र का किनारा है, आप ये देख पा रहे होंगे, ये सब समुद्र का किनारा है यहाँ पर, ये सब समुद्र का किनारा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर। तो अब ये समुद्र के किनारे पर ही आप नमक बना सकते हैं। अब इस यात्रा के दौरान गांधी जी ने क्या किया कि इस यात्रा, चूंकि अब ये प्रतीक कैसे बना, चूंकि यात्रा जो की गई वो लगभग 240 मील की है, है ना, ये मील है यहां पर, 240 मील की यात्रा यहां पर की गई और पर डे लगभग कितना चला करते थे, 10 मील की यात्रा वो किया करते थे, पर डे 10 मील की यात्रा करते थे। इस बीच में 10 मील चलते थे, जगह जगह रुकते थे, लोगों को समझाते थे, बताते थे, कई हजारों में, हजारों की संख्या में लोग उन्हें सुनने आते थे। इन सभाओं में गांधी ने स्वराज जो भी कंसेप्ट था, असहयोग में भी उन्होंने स्वराज दिया था, यहां पर भी स्वराज आया। तो स्वराज का अर्थ स्पष्ट किया कि लोगों से कहा कि आपको आंदोलन में अंग्रेजों के साथ सहयोग नहीं करना है, सहयोग के साथ साथ क्या करना है कि उनके द्वारा जो बनाए गए औपनिवेशिक कानून है उनका भी हम उल्लंघन करेंगे, ऐसा गांधी जी ने कहा। लेकिन ये सारी अवज्ञा कैसी की जाएगी, शांतिपूर्ण तरीके से, अहिंसात्मक तरीके से की जाएगी, हिंसा जैसी कोई बात नहीं की जाएगी। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि गांधी जी का जो नमक यात्रा थी वो उपनिवेशवाद के खिलाफ प्रतिरोध के प्रतिरोध के एक असरदार प्रतीक के रूप में स्थापित हुई। तो ये गांधी जी के द्वारा यहां पर किया गया। तो इसका आप Video देखेंगे तो आपको ये वाली बात बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाएगी कैसे स्टार्ट होगा, और आप आंसर बहुत अच्छे तरीके से लिख पाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। अगले प्रश्न में कहा जा रहा है कि आपको यह कल्पना करना है कि आप सिविल नाफरमानी, नाफरमानी का मतलब यहां पर क्या आ जाएगा, सविनय अवज्ञा से ही होगा। क्या होगा, सविनय अवज्ञा। नाफरमानी आता है तो भी वही चीज है और अवज्ञा आता है तो भी वही चीज है, आपको ये दोनों एक ही बात है ना। तो क्या कहा गया है, कल्पना करो, अब आप अपनी आंख बंद करो और सोचना है आपको कि आप सविनय अवज्ञा आंदोलन में हिस्सा लेने वाली एक महिला हैं। आप पुरुष भी हैं तब भी आपको यह सोचना है कि आप महिला हैं और महिला के तौर पर आपने इस आंदोलन में हिस्सा लिया है। और जब उस आप ऐसा सोचते हुए आपको क्या अनुभव होता है वो इसमें लिखना है। अनुभव ऐसा नहीं कि आप सोचो कि बोले सर हम घूम रहे थे तो हम तो बढ़िया वहां चाट की दुकान लगी थी तो हमने खा ली, ये वाले अनुभव नहीं करना है। अनुभव आप उसमें ऐसा इमेजिन करें कि हम उसी आंदोलन के दौरान हिस्सा हैं, अंग्रेज हमारे साथ क्या-क्या अत्याचार कर रहे होंगे और आप जब महिला हैं तो आपको क्या-क्या समस्याएं यहां आ रही होंगी, आपके मन में या आपका समाज में क्या बदलाव आ रहा होगा, कांग्रेस में कैसे महिलाओं को लिया जा रहा हो, ऐसा आप फील करें। ऐसा मत फील करने लगना कि सर वहां गए थे, आंदोलन में थे तो लूट हो रही थी तो हमने भी दो चार फूल की लपेट दी यहां पर, तो ये नहीं करना है आप सोचे, है ना। आप क्या करना है यहां पर कि आपने माना कि आंसर देखते हैं इसमें कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है यह सिविल नाफरमानी आंदोलन है, इसमें कई सारी औरतों ने हिस्सा लिया, हजारों औरतों के द्वारा हिस्सा लिया गया, ठीक। और ये औरतें जब गांधी जी जा रहे थे जगह जगह पर, 240 मील की यात्रा की, 10 मील के बाद रुका करते थे वो हर एक जगह, तो वहां पर गांधी जी की बातों को सुनने के लिए औरतें अपने घर से बाहर आया करती थी और वो जुलूस में हिस्सा लिया करती थी। जहां पर पुरुष भी जा रहे थे तो वहां पर ये हिस्सा लेती थी। नमक भी बनाया इन औरतों के द्वारा, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार भी किया, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार भी करेंगे, शराब की दुकानों के सामने पिकेटिंग भी करेंगे, ये सारी बातें इनके द्वारा की गई। तो आप ये माने कि आप भी उस आंदोलन में जो महिलाएं ये सब कर रही थी उनमें से एक महिला आप भी थे। तो आप भी उन महिलाओं के साथ, चूंकि जब आप ये करेंगे तो अंग्रेज क्या करेंगे, आपको पकड़कर जेल ले जाएंगे, तो आप भी कहां गई, जेल गई। अब इस आंदोलन के दौरान आपके अनुभव क्या रहे, तो आप सबसे पहले तो ये अनुभव करेंगे कि महिलाएं कहां से आई हैं, कौन-कौन है, किस वर्ग की हैं। तो ये अनुभव सबसे पहले हुआ कि आर इस आंदोलन में जो महिलाएं आ रही हैं वो सभी क्या हैं, ज्यादातर महिलाएं तो सभी वर्ग की आ रही हैं, लेकिन संख्या ज्यादा किसकी है, उच्च जातियों की महिलाओं की संख्या शहरी क्षेत्र में ज्यादा देखने को मिलती है। अगर हम ग्रामीण क्षेत्र में जाते हैं तो ग्रामीण क्षेत्र में भी कौन महिलाएं आ रही हैं, संपन्न किसान। यहां पर हमने जाति उल्लेख नहीं की है, यहां पर क्या कह रहे हैं, जो खेतीबाड़ी में बड़े लोग हैं, तो जो जमींदार टाइप के या संपन्न तरीके के लोग हैं, उनकी महिलाएं ग्रामीण क्षेत्र में ज्यादा हिस्सेदारी दे रही हैं यहां पर, या उनने ज्यादा भाग लिया। इस दौरान हमने देखा कि महिलाओं के अंदर भी एक भाव पैदा हो गया। क्या भाव पैदा हो गया, राष्ट्र सेवा। अब वो राष्ट्र सेवा को अपना क्या मानने लगी, प्रथम कर्तव्य मानने लगी, ये उनके द्वारा कहा गया। अब महिलाओं को यह आत्मविश्वास हो गया कि वो घर के काम के अलावा क्या कर सकती हैं, राष्ट्र सेवा भी कर सकती हैं। लेकिन तभी गांधी जी का विचार भी आ जाता है। आपको याद होगा गांधी जी ने विचार दिया था, या गांधी जी का विचार था कि महिलाओं को, महिलाओं का पहला नैतिक कर्तव्य यह है कि उन्हें अपना घर संभालना चाहिए, चूल्हा चौका करना चाहिए, अच्छी मां और अच्छी पत्नी बनने की कोशिश करना चाहिए। ये कहा था गांधी जी का ये विचार था। तो आप ये विचार भी इसके अंतर्गत ऐड कर सकते हैं कि महिलाओं को तो लगा कि उनके अंदर आत्मविश्वास जागा, उन्हें लगा कि घर के अतिरिक्त राष्ट्र सेवा का दायित्व भी निभा सकती हैं, लेकिन उसमें आप ऐसा आगे ऐड कर सकते हैं, लेकिन गांधी जी का यह विचार था कि महिलाओं का पहला नैतिक कर्तव्य क्या है कि वो अपना घर संभालें, चूल्हा चौका संभालें, अच्छी मां और अच्छी पत्नी बनने की कोशिश करें। इसी कारण से, है ना, इसी कारण से क्या हुआ कि आप देखेंगे कि लंबे समय तक कांग्रेस ने लंबे समय तक महिलाओं को उच्च पद नहीं दिया। आप ये देखें कि उन्हें आंदोलन में केवल प्रतीकात्मक उपस्थिति के रूप तक ही, महिलाओं की उपस्थिति जो है वो केवल प्रतीकात्मक तरीके से ही सीमित रही। तो ये आप ऐसा वहां पर आपने फील किया होगा, क्योंकि आप जब जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई क्या हो रहा है, महिलाओं को बड़े पद नहीं मिल रहे हैं, तो ये वाली भावनाएं आपको उसमें देखने को मिलेंगी। तो आपके अंदर हो सकता है इससे कुछ शब्द आपके बदल जाएं, तो आप कोशिश करना कि आप पहले फील करना कैसा आंदोलन हुआ होगा, फिर आंख बंद करना, आंख बंद करके सोचना कि भाई आप एक महिला के तौर पर उसमें शामिल हुए हैं, तो उनके बारे में जो भी थॉट आते हैं, लेकिन थॉट इससे रिलेटेड ही सोचना, आप जो भी विचार आए उस आंदोलन को इमेजिन करना कि आप जा रहे हैं, चूंकि आप सारी सामाजिक व्यवस्था चूंकि हम पढ़ चुके हैं तो आप ये देख लेना कि समाज कैसा है, तो उस हिसाब से आप सोचना, तो आपको फिर फील होगा और उसके हिसाब से आपको आंसर लिखना है। अगला प्रश्न देखिए, अगले प्रश्न में क्या कहा जा रहा है, राजनीतिक नेता पृथक निर्वाचकों के सवाल पर, ये पृथक निर्वाचक क्या है अपन अभी देखेंगे, पृथक निर्वाचकों के सवाल पर क्यों बटे हुए थे, इसकी व्याख्या करनी है, हमें इस पर चर्चा करनी है। तो अब ये पृथक निर्वाचक क्षेत्र क्या कहलाता है, तो इसके लिए आपको देखना है हमारा एक Video जिसमें हमने सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाओं के बारे में बात की थी। सीमाओं में हमने देखा था कि कैसे मुस्लिम समुदाय, अछूत समुदाय और अछूत समुदाय के नेता बी आर अंबेडकर इस आंदोलन में उतनी ही बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी नहीं कर पाए, क्या कारण थे। तो अब पृथक निर्वाचक क्षेत्र क्या कहलाता है, पृथक निर्वाचक क्षेत्र ऐसा कहलाता है उसे धर्म के आधार पर बांटते हैं। ऐसा एरिया जहां पर केवल उसी धर्म के व्यक्ति को चुना जाएगा, ये ऐसी ऐसी अगर कोई व्यवस्था कर दी गई तो उसको पृथक निर्वाचक क्षेत्र कहते हैं। तो प्रारंभ में ये व्यवस्था केवल हिंदू मुस्लिम के लिए थी, बाद में फिर हरिजनों के लिए भी आएगी। तो यही वाले क्वेश्चन पर इन्हें पूछा है। तो आप जो सीमाओं वाला Video है उसको देखेंगे तो वहां से आपको ये पूरा इमेजिनेशन आ जाएगा और आप इसका आराम से आंसर, इसका आराम से उत्तर आप लिख सकते हैं। देखो उत्तर में क्या है, अब ये क्या कह रहा है, पृथक निर्वाचन प्रणाली का अभिप्राय ऐसे चुनाव क्षेत्रों से है जिनका निर्माण किस आधार पर कर रहे हैं, धर्म के आधार पर किया जाएगा। अर्थात एक धर्म का व्यक्ति, एक धर्म का व्यक्ति केवल अपने धर्म के व्यक्ति को ही वोट देगा। जैसे मान लो कि ये कोई सा भी एरिया आप मान लो कि उन्होंने बांट दिया कि ये वाला एरिया हो गया, जैसे आप सपोज कर लो कि भोपाल वाला एरिया उन्होंने बांट दिया। अब भोपाल में उन्होंने बोल दिया कि भाई ये एरिया एक विशेष धर्म का है, तो यहां पर उसी धर्म का व्यक्ति चुनाव में खड़ा हो सकता है और उसी धर्म के व्यक्ति उसमें वोट दे सकते हैं। इसको कहते हैं पृथक निर्वाचक पद्धति। तो अब ये क्या व्यवस्था सही थी क्या, आपको क्या लगता है सही थी या गलत थी? व्यवस्था गलत थी, चूंकि हो सकता है कि उस समुदाय के लोगों की संख्या कम हो और दूसरे और लोग, चूंकि जो नेता चुनकर आएगा तो सबके लिए होगा ना, लेकिन चुना केवल कुछ लोगों के द्वारा गया है तो शायद सबके बारे में बात ना करे, तो इस कारण से इसका विरोध भी हो रहा था। अंग्रेजों की नीति क्या थी, अंग्रेज क्या चाहते थे, फूट डालने की कोशिश कर रहे थे। तो अंग्रेजों ने क्या किया कि फूट डालने के लिए क्या डिक्लेयर कर दिया कि भाई पृथक निर्वाचन क्षेत्रों का हम निर्माण करेंगे। उनका कहना था कि मुस्लिम्स और हरिजन भारत में बहुत पिछड़े हैं, इनके लिए जरूरी है। कारण क्या, क्योंकि इनमें एकता आ गई थी। हमने देखा था कि अगर हम हिंदू मुस्लिम एकता की बात करें तो खिलाफत आंदोलन के दौरान काफी इनमें निकटता आ गई थी, जब भारत में खिलाफत आंदोलन चल रहा था। फिर वैसे ही आप देखें गांधी जी ने अछूतों के लिए भी बहुत काम किया था अस्पृश्यता को लेकर, तो आप देखें कि उसमें बहुत सारे जो दलित वर्ग के लोग थे वो भी जुड़ गए थे और गांधी जी का सम्मान तो सभी करते ही थे, चाहे कोई भी हो, वैचारिक मतभेद हो सकते हैं लेकिन सम्मान तो गांधी जी का था ही। तो उनको लगा कि यार ये सब इकट्ठे हो जाएंगे तो सब इकट्ठे होकर हमारे खिलाफ लड़ेंगे तो हमारा शासन खत्म हो जाएगा। तो उनने कंसेप्ट क्या रखा, निर्वाचक, पृथक निर्वाचक धर्म के आधार पर चुना जाएगा। तो अंग्रेज क्या चाह रहे थे भारत में फूट डालने के लिए, उनने क्या किया, पृथक निर्वाचन क्षेत्रों का निर्माण कर दिया।
अब अंग्रेजों को इस मामले में बहुत हद तक सफलता भी मिल गई, क्योंकि उनने भारत को अलग अलग निर्वाचक क्षेत्रों में बांट दिया। कैसे, चलो देखते हैं कैसे बांटा। शुरू में क्या थी, उनने शुरू में क्या किया कि निर्वाचन क्षेत्र कैसे करेंगे हम, सिर्फ हिंदू मुस्लिम के नाम पर की। तो कांग्रेस जो है वो इस अलग निर्वाचन पद्धति का हमेशा से विरोध करती रही है। शुरू में तो चूंकि हिंदू मुस्लिम वाली बात थी तो विरोध उतना खुलकर नहीं आता था, लेकिन जैसे ही हरिजन वाली बात आएगी कि हरिजनों के लिए भी अलग निर्वाचन क्षेत्र होगा तो फिर कांग्रेस इसका खुलकर विरोध करना स्टार्ट कर देगी। तो क्या किया स्टार्टिंग में अंग्रेजों ने, क्या किया, केवल हिंदू और मुस्लिम के लिए, केवल हिंदू और मुस्लिम के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्रों की बात कही थी। किंतु जब बाद में जब बाद में हरिजनों को हिंदुओं से अलग करने की बात की गई तो फिर कांग्रेस ने क्या किया, इसका खुलकर मतलब सामने आकर विरोध किया। अभी तक क्या था, दबे छुपे विरोध कर रहे थे, फिर बाद में कांग्रेस ने क्या किया, खुलकर विरोध करना कांग्रेस ने स्टार्ट कर दिया। अब दलितों के उद्धार में जो व्यक्ति लगे थे, हमने बी आर अंबेडकर के बारे में भी पढ़ा था। बी आर अंबेडकर का क्या कहना था कि दलितों के लिए पृथक निर्वाचन ही एक वो रास्ता है, आ, मतलब एक वो रास्ता है जिससे उनके जो राजनीतिक अधिकार हैं या सामाजिक समानता है या सामाजिक अपंगता जो है, मतलब समाज में उनको जो स्थान नहीं मिल पा रहा है, वो स्थान पाने के लिए केवल क्या रास्ता है, अलग निर्वाचन क्षेत्र बना देना, वही उनके लिए एक रास्ता है। तो वो कह रहे हैं कि दलितों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र चाहते थे। क्यों? क्योंकि उनका मानना था कि सामाजिक अपंगता केवल राजनीतिक सशक्तिकरण से ही पूरी हो सकती है। राजनीति में आप बड़े पद पर आ जाएं तभी इस बात की पूरी पूर्ति की जा सकती है कि आप एक सक्षम व्यक्ति हैं। भारत का मुस्लिम समुदाय पृथक निर्वाचन क्षेत्रों के पक्ष में था। मुस्लिम वर्ग जो है वो चाहता था कि पृथक निर्वाचन क्षेत्र बना दिए जाएं। इस मुस्लिम वर्ग के बहुत बड़े नेता का नाम है मोहम्मद अली जिन्ना, आप जानते ही हैं, जिनने पाकिस्तान की मांग की थी बाद में। जिन्ना का कहना था, चूंकि आपने देखा था कि गांधी जी ने जब हरिजनों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की बात की गई तो गांधी जी आमरण अनशन पर बैठ गए और फिर आमरण अनशन पर बैठे तो उनने कुछ सुझाव दिया, अंबेडकर साहब ने उन सुझाव को माना, उसको हमने गांधी अंबेडकर पैक्ट या पूना पैक्ट के नाम से जाना था, है ना, गांधी अंबेडकर समझौता या पूना समझौता के नाम से जाना था। उस समझौते में क्या हुआ था कि हरिजनों के लिए आपको एक आरक्षण की व्यवस्था करनी चाहिए और यह हरिजन नाम भी किसके द्वारा दिया गया था, गांधी जी के द्वारा दिया गया था। तो एक आरक्षण की व्यवस्था हुई थी केंद्रीय परिषद के अंदर और राज्य परिषद या प्रांतीय परिषदों के अंदर एक सीटें रिजर्व कर दी गई। और उसमें व्यवस्था में क्या था आरक्षण में कि एक एरिया आरक्षित करेंगे, जैसे मान लो भोपाल का एरिया आरक्षित कर दिया तो यहां पर कैंडिडेट केवल कौन होगा, आरक्षित वर्ग का, मतलब जो रिजर्व कैटेगरी का है, लेकिन वोट कौन डालेंगे, सभी लोग वोट डालेंगे। इससे क्या होगा कि वो सबका नेता बन जाएगा और वो सबके पास में आएगा। तो समाज की जो असमानता है, समाज में जो हम एकता लाने की कोशिश कर रहे हैं, असमानता को दूर करेंगे और एकता को बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। गांधी जी का यह फॉर्मूला था। उसी फॉर्मूले के लिए मोहम्मद अली जिन्ना ने भी क्या कह दिया कि अगर मुसलमानों को केंद्रीय सभा में आरक्षित सीटें दी जाएं और मुस्लिम बाहुल इलाके जो हैं वहाँ पर उन्हें उनकी आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व दिया जाए, लीडरशिप दी जाए, तो हम ये अलग मुसलमानों के निर्वाचन की मांग को छोड़ सकते हैं। ये मोहम्मद अली जिन्ना का कहना हुआ करता था। अब हुआ क्या यहाँ पर कि अब ये वाली बात तो हो नहीं पाई। हमने देखा हुआ था कि जो हिंदू महासभा के एक जयकर व्यक्ति थे, जयकर महाशय थे, उनने कह दिया कि ये एकता जैसी बात है, कोई सब फिजूल है, तो ये वाला मामला वहां पर ड्रॉप आउट हो जाता है या रह जाता है वहां पर। तो अब इन बातों से पता चलता है कि पृथक निर्वाचन क्षेत्रों को पृथक निर्वाचन क्षेत्रों को लेकर भारत में फूट पड़ गई। कैसी फूट पड़ गई? मुस्लिम अलग हो गए, हरिजन अलग हो गए और दूसरा वर्ग अलग था। हरिजन को हमने आरक्षण देकर कुछ मामला सेट किया था, लेकिन हिंदू मुस्लिम की फूट यहां पर पड़ जाती थी। यहां पर देखें, चूंकि अब जिन्ना जो है वो मुस्लिम समुदाय से बिलोंग करते हैं, अंबेडकर जो है वो दलित समुदाय से बिलोंग करते हैं, और ये दोनों लोग क्या थे, इसके पक्ष में थे कि इनको क्या था, पृथक निर्वाचन इनको लग रहा था कि होना चाहिए, ये चाहते थे, हमने देखा भी हुआ था। लेकिन दलित और मुसलमानों की राजनीति में क्या था कि इनके लिए विशिष्ट स्थान के लिए विशिष्ट स्पेशल स्थान कैसे मिलेगा, तो उसके लिए तो गांधी जी ने क्या किया था, गांधी जी इसके खिलाफ थे, और गांधी ने क्या कर दिया था कि यार ये पृथक निर्वाचन से तो भारत में जो अलग अलग धर्म अलग अलग जातियों के लोगों को हमने इकट्ठा किया, इससे क्या होगा, सभी में रोष उत्पन्न होगा, और रोष उत्पन्न होगा तो जो हम भारत की एकता की बात कर रहे हैं उनकी एकता क्या होगी, समाप्त हो जाएगी। इसलिए उनने इसे स्वीकार करने से मना कर दिया था। क्लियर ये बात? अब क्या एक बार फिर से आप देख लो इसमें क्या है। पृथक निर्वाचन क्षेत्र ऐसे एरिया जहां पर क्या होगा कि एक धर्म विशेष के आधार पर बांटेंगे, जहां पर उसी धर्म का व्यक्ति खड़ा होगा और उसी वर्ग के व्यक्ति उसको वोट डालेंगे। ये व्यवस्था की गई थी। किसके लिए थी ये? इसके लिए आपको क्या देखना है, हमारा सीमाओं वाला Video देखना है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएं। अब इसमें क्या होगा कि यहां पर जैसे ही ये आए तो दलित वर्ग बढ़ जाएगा और मुस्लिम वर्ग बढ़ जाएगा। दलित वर्ग में बी आर अंबेडकर भी थे, ये दोनों लोग क्या है, इसके पक्ष में थे, कांग्रेस के विरोध में थी। जब मुस्लिम तक की बात हो रही थी तो कांग्रेस ने उतना विरोध नहीं किया, विरोध था, लेकिन जब हरिजनों की भी बात करने लगे तो कांग्रेस खुलकर विरोध करने लगी। दलित उद्धार में बी आर अंबेडकर भी लगे हुए थे, तो उनका कहना क्या था कि भाई हमारी जो सामाजिक अपंगता है या जो सामाजिक अपंगता को कैसे दूर करेंगे, वो राजनीतिक राजनीति ही एक हथियार है जिसके द्वारा हम कर सकते हैं, और उसमें क्या करना पड़ेगा, राजनीतिक सशक्तिकरण। तो वो पृथक निर्वाचन की मांग कर रहे थे। मुस्लिम समुदाय भी इस निर्वाचन के पक्ष में था। जिन्ना साहब का भी हमने कॉन्सेप्ट देखा, उनका कहना था कि आरक्षण की व्यवस्था अगर आप मुस्लिम्स के लिए भी कर देंगे तो हम ये वाली बात छोड़ देंगे। ये भी देखा हुआ था किस कारण से क्या। अब इसमें क्या है कि अब इससे पता चला कि पृथक निर्वाचन क्षेत्रों को लेकर भारतीयों में फूट डल गई, जैसा कि अंग्रेज चाहते थे, फूट डालो शासन करो की नीति। और कांग्रेस इस बात को लेकर, कांग्रेस इसके पक्ष में नहीं थी, इसके खिलाफ में थी, जबकि दलित वर्ग तथा मुस्लिम वर्ग इसके पक्ष में था। मोहम्मद अली जिन्ना और बी आर अंबेडकर इसके बारे में चाहते थे कि ये पद्धति लागू हो जाए। गांधी जी ने भी क्या किया, इसका विरोध किया, लेकिन ये लोग क्या चाहते थे कि हमें एक विशेष स्थान प्राप्त हो ताकि हम समाज में सुदृढ़ अपनी जो जो हमारी सामाजिक स्थिति खराब हुई है उसको सुदृढ़ कर सकें। ठीक, तो इसके लिए इनने इसका पक्ष लिया था। गांधी जी विरोध के विरोध में क्यों कह रहे थे कि जो देश में एकता की हम बात कर रहे हैं इससे विभिन्न वर्गों में रोष उत्पन्न होगा और जो जो देश की एकता की, ये सामाजिक एकता की बात कर रहे हैं वो क्या होगी, धीमी पड़ जाएगी या होगी नहीं। इसीलिए गांधी ने इसको स्वीकार करने के पक्ष में नहीं थे। ठीक, यहां तक की बात क्लियर सभी को। अब आपको जैसे कि पता ही है कि Magnet Brains hindi कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक की हिंदी माध्यम के समस्त पाठ्यक्रम को बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध करा रहा है। तो आप इनको, आप हमारे इन वीडियो को प्राप्त करने के लिए, हमारे इन लेक्चर सीरीज को प्राप्त करने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, हमारे द्वारा जो लिए जाने वाले सेशंस हैं उनको लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है और कमेंट करना भी ना भूलें। Thank you.